नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का PRABODH CLASSES के यूट्यूब चैनल में। साथियों, आप लोगों ने जैसे थंबनेल के अंदर देखा होगा कि पाँच पाँच मिनट की क्लासों के अंदर हम संपूर्ण रीतिकाल का रिवीजन करने वाले हैं। SUPER FAST RIVISION बोलते हैं इसको कि हम SUPER FAST RIVISION करेंगे शॉर्ट तरीके के माध्यम से, जिससे कि आपका जो है पूरा रीतिकाल कवर हो जाए। तो हम सबसे पहले रीतिकाल के अंदर आज हम बात करेंगे रीति काव्य शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है। साथियों, यहाँ हम बात करते हैं रीति काव्य शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है, तो आपके वो है जॉर्ज ग्रियर्सन। इसके बाद हम बात करते हैं रीति काल शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है, रीति काव्य शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है, तो जॉर्ज ग्रियर्सन। और रीति काल शब्द के प्रथम प्रयोक्ता के बारे में हम बात करें तो वो कौन हो जाएँगे आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। इसके बाद आगे हम बात करते हैं रीति काल का प्रवर्तक, किसने रीति काल को प्रवर्तक क्या माना है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने है जो रीति काल का प्रवर्तक चिंतामणि त्रिपाठी को माना है, और वहीं नगेंद्र जी जो है आपके वो केशवदास को रीति काल का प्रवर्तक मानते हैं। तो साथियों, शुक्ल जी जो है आपके चिंतामणि त्रिपाठी को जो है रीति काल का प्रवर्तक मानते हैं और नगेंद्र जी आपके जो है केशवदास को मानते हैं। और ये आपके फिलहाल आरपीएससी ग्रेड फर्स्ट के अंदर जो है प्रश्न पूछा गया था, अभी 2022 में जो पेपर हुआ था आपका हाल ही में, उसके अंदर आपके जो है आरपीएससी ग्रेड फर्स्ट के अंदर पूछा गया था। इसके बाद आगे हम बात करते हैं रीति, हिंदी में रीति काव्य परंपरा की प्रथम रचना किसने की, कौन सी है? हिंदी में रीति काव्य परंपरा की प्रथम रचना कौन सी है, तो साथ ही वो है आपके हित तरंगिणी। और इसके हम रचना प्रकाशन वर्ष के बारे में बात करते हैं तो 1541 ईस्वी में। और इसके रचनाकार के बारे में हम बात करें तो कौन हो जाएँगे आपके कृपा राम। ठीक है, इसके बाद अगले जो है हम बात करते हैं रीति काल के अंतिम कवि कौन है साथियों, तो रीति काल के अंतिम कवि हैं आपके ग्वाल। कौन हो जाएँगे? कवि ग्वाल। रीति काल के अंतिम श्रृंगारी कवि कौन है साथियों, तो श्रृंगारी कवि के बारे में हम बात करें तो कौन हो जाएँगे आपके द्विज देव। अगर साथियों हम बात करें रीति काल के प्रतिनिधि कवि, तो प्रतिनिधि कवि कौन हो जाएँगे आपके बिहारी। और अगर हम बात करें रीति काल में लक्षण ग्रंथ लिखने वाले अंतिम प्रसिद्ध कवि कौन है साथियों, तो वो हो जाएँगे आपके पद्माकर। तो ठीक है साथियों, ऐसे ही हम छोटी-छोटी वीडियो के माध्यम से हम जो है रीति काल को है संपूर्ण रीति काल का रिवीजन करने वाले हैं और यहाँ से आपको एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो इसके बाद आगे हम बात करते हैं रीतिकाल के विलक्षण एवं राष्ट्र कवि कौन है साथियों, तो रीतिकाल के विलक्षण एवं राष्ट्र कवि आपको हो जाएँगे कवि भूषण। और रीतिकाल की अंतिम रचना कौन सी है साथियों, तो रीतिकाल की अंतिम रचना हो जाएगी आपके रसरंग, जिसके रचनाकार कौन है, गवाल कवि है, गुवाल कवि। और इसके हम रचना काल के बारे में बात करें तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में इसकी रचना काल माना जाता है। तो ठीक है साथियों, आज की वीडियो यहीं तक रहेगी। ऐसे ही शॉर्ट वीडियो देखने के लिए आप और या फिर हमारे जो है आप रीतिकाल का SUPER FAST RIVISION करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल PRABODH CLASSES को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जितने भी आपके फ्रेंड्स लोग हैं उन सबके साथ आप शेयर करें। ठीक है साथियों, आज के लिए धन्यवाद।